Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Institute of Banking Personnel Selection IBPS की न्यू Recruitment Notification जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर जारी की गई है सीआरपी, पीओ या एमटी ट्वेल्थ के लिए, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो 1 अगस्त 2022 को फ्रेंड्स आपका जो डिटेल नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स जारी कर दिया गया है आईबीपीएस के द्वारा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जानकारी आपको आईबीपीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फ्रेंड फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर आपको इसकी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, जहां पर फ्रेंड्स आपको 6432 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी आपका हो गया है। बात करेंगे फ्रेंड्स इसकी डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, common recruitment process for recruitment of probationary officer या management trainee in participating bank, जो कि फ्रेंड्स 2023-24 के लिए आपका यहाँ पर रहेगा, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। और यहाँ पर आपसे कहा गया है जो शेड्यूल है आपके एग्जाम का वो अक्टूबर 2022 या नवंबर 2022 में आपका यहाँ पर हो सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको आने पर यहाँ पर कुछ डिटेल्स देखने को मिलेंगी सब। उसके बाद आपको मिलेगा कौन-कौन से बैंक यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको मिलेगा इंपॉर्टेंट डेट्स। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे 2/8/2022 से और 22/8/2022 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। पेमेंट जो है फीस के लिए वो आप 2/8/2022 से 22/8/2022 तक आप कर सकते हैं। आपका जो कॉल लेटर है प्री एग्जाम ट्रेनिंग का वो फ्रेंड्स डाउनलोड होगा सितंबर या अक्टूबर 2022 में। प्री एग्जाम ट्रेनिंग आपकी कंडक्ट होगी सितंबर या अक्टूबर 2022 में। आपके जो कॉल लेटर है प्री एग्जाम के लिए वो अक्टूबर 2022 में आपके यहाँ पर डाउनलोड होंगे और आपका जो प्री एग्जाम होगा वो अक्टूबर 2022 में होगा। रिजल्ट आपका यहाँ पर प्री एग्जाम का फ्रेंड्स वो नवंबर में आएगा और आपका जो मेन एग्जाम का कॉल लेटर है वो भी नवंबर में आपको मिलने को देखने को मिलेगा और आपका जो मेन एग्जाम है वो नवंबर लास्ट में आपका कंडक्ट होगा। रिजल्ट मेन एग्जाम का दिसंबर 2022 में आएगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू जो होगा वो जनवरी या फरवरी 2023 में होगा, जिसके लिए फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो एडमिट कार्ड है वो भी इसी मंथ में आएंगे और आपका जो फाइनल अलॉटमेंट है वो अप्रैल 2023 में आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप चेक कर सकते हैं, आपको इंपॉर्टेंट डेट दी गई है। अभी के लिए 2/8 से 22/8 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपसे कहा गया है अगर पॉसिबल हुआ और सेफ्टी हुई तो फ्रेंड्स आपका जो पीईटी है वो भी आपका यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा। इसके बाद एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपको दी गई हैं, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल है। आपका जो एज क्राइटेरिया है वो 20 से 30 साल रहता है, मिनिमम 20 साल, मैक्सिमम 30 साल। और ये जो एज है ये आपकी 1/8/2022 को काउंट की जाएगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट हैं, एस सी एस टी कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, पीएच कैंडिडेट हैं, इनको अपर एज में छूट मिल जाती है। ये जो एज है 20 से 30 साल, ये आपके जनरल कैंडिडेट के लिए आपकी एज क्राइटेरिया रहता है। बाकी रिजर्व कैंडिडेट को छूट मिल जाती है, पर जो आप एज है ये आप एक आठ दो हज़ार बाईस को काउंट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आने पर क्वालिफिकेशन की बात की गई है, तो क्वालिफिकेशन जो है वो बाईस आठ दो हज़ार बाईस तक आपके पास होना चाहिए। इसमें फ्रेंड्स आपसे देखिए डिग्री मांगी गई है, ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में अगर आपने पास आउट किया हुआ है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और बाईस आठ दो हज़ार बाईस जो कि लास्ट डेट है उस दिन तक आपके पास ये कंप्लीट होना चाहिए। जब भी आप इसमें फॉर्म को फिल करते हैं, जिस दिन भी आप इसे फॉर्म को फिल करते हैं उस दिन तक आपके पास ये कंप्लीट होना चाहिए, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। ये आपको क्लियर यहाँ पर कहा गया है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर देखिए कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं आपकी कैटेगरी से रिलेटेड, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आने पर आपको यहाँ पर डिटेल्स देखने को मिलेंगी, वो है आपके प्री एग्जाम ट्रेनिंग की। तो प्री एग्जाम ट्रेनिंग फ्रेंड्स आपकी इन सेंटर्स पे हो सकती है, पर ये भी फ्रेंड्स कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से अगर सेफ्टी हुई तो ही आपकी ये कंडक्ट होगी, नहीं अगर सेफ्टी हुई तो हो सकता है ये आपकी ना भी हो। इसके बाद आपको दिया गया है देखिए आपका यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर है उसके बारे में आपको डिटेल दी गई है। सिलेक्शन प्रोसीजर में प्री एग्जाम आपका सबसे पहले होगा, जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज के 30 क्वेश्चन होंगे 30 नंबर के, क्वांट के 35 क्वेश्चन होंगे 35 नंबर के, और रीजनिंग के 35 क्वेश्चन होंगे 35 नंबर के। Question paper English and Hindi दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल होता है, क्योंकि पेपर आपका सीबीटी मोड में होता है, मतलब कंप्यूटर पर। आपके यहाँ पर जो टॉपिक है हर एक सेक्शन के लिए 20-20 मिनट का समय आपको मिलेगा। ओवरऑल जो प्री एग्जाम है वो 100 क्वेश्चन का होगा, 100 मार्क्स का होगा, 60 मिनट्स का आपका होगा, और ये क्लियर करने के बाद ही आपको मेन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। अब जो मेन एग्जाम होगा इसमें देखिए सबसे पहले रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड के 45 क्वेश्चन 60 नंबर के होंगे और इसका जो ड्यूरेशन होगा वो 60 मिनट्स का रहेगा। इसके बाद जनरल या इकोनॉमी या बैंकिंग अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे और इसके लिए 35 मिनट आपको मिलेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज के 35 क्वेश्चन होंगे 40 मार्क्स के, 40 मिनट आपको समय मिलेगा। डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन के 35 क्वेश्चन होंगे 60 मार्क्स के और 45 मिनट का समय आपको यहाँ मिलेगा। ओवरऑल 155 क्वेश्चन रहेंगे 200 मार्क्स के और 3 घंटे का समय आपको मिलता है। साथ में फ्रेंड जो मेन एग्जाम है उसके साथ में ही आपका यहाँ पर English language letter writing and essay test जो है वो आपका कंडक्ट होगा, जिसके दो क्वेश्चन होंगे, एक होगा लेटर राइटिंग का और एक होगा एसे राइटिंग का, जो कि फ्रेंड्स टोटल आपके 25 मार्क्स के रहेंगे। इंग्लिश ही मीडियम में आपका ये एग्जाम होगा, 30 मिनट्स का समय आपको मिलेगा। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर इसको भी क्लियर करते हैं, कट ऑफ को क्लियर करते हैं, उसके बाद आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए और इंटरव्यू को फ्रेंड्स से क्लियर करने के बाद ही आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन होगा। अब यहाँ पर देखिए जो प्री एग्जाम है और मेन एग्जाम है इसमें नेगेटिव मार्किंग भी 0.25 मार्क्स की आपकी यहाँ पर रहेगी। एग्जाम सेंटर ऑल इंडिया आपको अवेलेबल होते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी एग्जाम सेंटर चूज करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं।
जो आपका यहाँ पर इंटरव्यू होगा उस समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे उसकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे। अभी के लिए आपको फ्रेंड्स प्री एग्जाम की तैयारी करनी है, पर प्री एग्जाम की तैयारी से पहले फ्रेंड्स आपको ये फॉर्म को फिल करना होगा। कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं इसकी डिटेल्स का वीडियो हम जल्दी ही आपको अवेलेबल कराएंगे, जैसे ही इसका लिंक अवेलेबल होगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो भी आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है वो आपको करना होगा, डिटेल्स को फिल करना होगा और उसके बाद आपको पेमेंट करना होगा। अब यहाँ पर देखिए आपको एक लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, फोटोग्राफ अपलोड करनी है और साथ में आपको एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन भी आपको अपलोड करना होगा। इसका जो फॉर्मेट है वो आपको दिया गया है, जिसमें आई के बाद आप नाम लिखेंगे और उसके बाद आप सेम ऐसे ही व्हाइट पेपर पर मेंशन करेंगे और उसके बाद उसे अपलोड कर देंगे। फीस यहाँ पर फ्रेंड्स चेंज नहीं हुई है, जो कि पहले भी फीस यही थी, एक सौ पचहत्तर रुपये S C S T P H के लिए और साढ़े आठ सौ रुपये अदर कैंडिडेट के लिए फीस रहती है, जो कि आप ऑनलाइन मोड में जमा करवाएंगे। ये फ्रेंड्स जो फीस का पेमेंट है वो भी आप कैसे कर पाएंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे जब इसके फॉर्म अप्लाई का वीडियो हम आपको अवेलेबल कराएंगे, अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो डिटेल्स हैं वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। अब बात करते हैं कि कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, किस किस बैंक में है। तो इसके लिए फ्रेंड्स एनेक्सर वन आपको दिया गया है, जहां पर देखिए टोटल नंबर पोस्ट है छह हज़ार चार सौ बत्तीस। अब इसमें देखिए जो बैंक ऑफ बड़ौदा है इसमें अभी यहाँ पर रिपोर्ट नहीं किया है वैकेंसी, तो वैकेंसी आपकी बढ़ सकती है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में भी रिपोर्ट नहीं किया है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने भी रिपोर्ट नहीं किया है, इंडियन बैंक ने, इंडियन ओवरसीज बैंक ने भी अभी रिपोर्ट नहीं की है अपनी वैकेंसीज। तो हो सकता है वैकेंसीज यहां पर बढ़े। इसमें देखिए बैंक ऑफ इंडिया में पाँच सौ पैंतीस पोस्ट है। इसके अलावा केनरा बैंक के अंदर यहां पर पच्चीस सौ पोस्ट निकाली गई हैं। पंजाब नेशनल बैंक में पाँच सौ वैकेंसीज हैं। इसके बाद फ्रेंड्स पंजाब एंड सिंध बैंक में दो सौ तिरपन वैकेंसी है, यूको बैंक में आपकी साढ़े पाँच सौ वैकेंसी है और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आपकी दो हज़ार चौरानवे वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है, जिसकी जानकारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद आपको अपने एग्जाम सेंटर्स के यहाँ पर डिटेल्स मिल जाएंगे, प्री और मेन एग्जाम के आपके सेंटर्स कहाँ कहाँ होते हैं और आप जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे फॉर्म में वो उसका साइज़ क्या होना चाहिए, उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक एनेक्सर फोर दिया गया है जो कि है सेल्फ डिक्लेरेशन। ये फ्रेंड्स अभी आपके कोई काम नहीं आएगा, जब आपका एग्जाम होगा तब आपको यहाँ पर इसे भी फिल कर कर लेके जाना होगा अपने एग्जाम सेंटर पर। तो अभी के लिए फ्रेंड्स आप बाकी की जानकारी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। IBPS PO का फ्रेंड्स जो Recruitment Notification है वो आपका जारी हो गया है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.